नमस्कार दोस्तों, आज की डेट में अपन बात करेंगे BAJAJ finance L T D share की। वंस अगेन दोस्तों, प्रीवियस ट्रेडिंग सेशन डे की अगर बात की जाए तो मार्केट के अपसाइड के साथ तीन परसेंट के ऊपर का अपसाइड देखने को मिला, लेकिन दो हज़ार इक्कीस से स्टॉक दोस्तों एक रेंज बनाकर काम कर रहा है। ट्रेंड हालांकि पॉजिटिव ही है। वीकली टाइम फ्रेम के अकॉर्डिंग अगर देखा जाए तो अप ट्रेंड में ही स्टॉक इस रेंज को में काफ़ी दिनों से कंसोलिडेशन फेस कर रहा है। तो एट थाउजेंड के आसपास लगातार रेजिस्टेंस फेस कर रहा है stock. Eight thousand eight thousand two hundred का लेवल है, तो इसके ऊपर ब्रेकआउट का मतलब है बड़ी रैली BAJAJ FINANCE में देखने को मिल सकती है। और काफ़ी दिनों से कंसोलिडेशन फेस कर रहा है, तो मौका देख के दोस्तों यहाँ पर चौका लगेगा, ऊपर की ओर ब्रेकआउट दे सकता है आने वाले दिनों में। लेकिन अगर नीचे की ओर अभी यहाँ पर सपोर्ट लेवल देखा जाए तो सिक्स थाउजेंड का जो लेवल है नीचे की ओर एक मेजर सपोर्ट का काम करेगा। जैसे कि इस रिजेक्शन के साथ, जैसे कि अभी बाउंस बैक हुआ या हाई ब्रेकआउट नहीं कर पाया, तो अभी अगर रिजेक्शन के साथ सिक्स थाउजेंड के नीचे ब्रेकडाउन होता है तो five thousand five thousand four hundred तक की भी गिरावट आ सकती है। यहाँ तक अगर आ गया दोस्तों तो एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी BAJAJ FINANCE में बनेगी। इससे पहले हालांकि पिछले दो साल की अगर बात की जाए तो दो बार आया है यहाँ तक स्टॉक, तो आ, हो सकता है कि तीसरी बार भी यहाँ तक आ जाए। तो मेरा ऐसा मानना है अगर यहाँ पर छोटे टाइम फ्रेम के अकॉर्डिंग देखा जाए तो मार्केट में हालांकि अभी बड़ी तेज़ी देखने को मिली, तो ये जो रिसेंट हाई है जो कि है seven thousand seven thousand eighty का लेवल, इसके ऊपर अगर इस बाइंग के साथ स्टॉक ब्रेकआउट देता है तो फिर ये अप ट्रेंड का सिग्नल रहेगा। लेकिन जैसे कि मान लीजिए सेवन थाउजेंड तक की बाइंग आती है, जैसे कि बाउंस आया था, रिजेक्शन लेके नया लो बनाया, अगेन रिजेक्शन लेके नया लो बनता है सिक्स थाउजेंड फाइव हंड्रेड के नीचे, तो फिर सिक्स थाउजेंड अगला सपोर्ट। लेकिन यहाँ पर जब तक कि अपने रिसेंट हाई को ब्रेकआउट नहीं देता, क्योंकि अभी स्टॉक डाउन ट्रेंड में लोअर लो बन रहा है, तो इस बाउंस के साथ दोस्तों रिजेक्शन लेने की संभावना बनी हुई है। लगातार तेजी के लिए seven thousand seven thousand eighty के ऊपर ब्रेकआउट होना इम्पोर्टेंट रहेगा। वैसे बाय सेल आउट की कोई सलाह नहीं, वीडियो सिर्फ एजुकेशनल पर्पज़ के लिए बनाई गई है। धन्यवाद।